कि आंजी मेरीटेशन रिलेटड तोड़ेनल एक स्टोरी शेयर करना जा रहे हैं मेरीटेशन जिननर नहीं पता नाम जपना त्यान लगाना साधना करनी प्राथ ना करनी इस सारे मेरीटेशन दाई पार्डनी जा मेरीटेशन ही ने सो एक वारी एक meditation camp दे विच एक student जो कि उदे past trauma तो लेके बहुत ज़्यादा दुखी सी क्योंकि वो car accident जो लंगिया सी ते car accident दे नाल दे उदे काफी बंदे पूरे उचुके सा न ते वो trauma meditation कर दे समय उदा बाहर होंदा सी ते बहुत ज़्यादा दुखी होंदा सी सो उनने सोचा कि meditation मैं करना याँ थे मैं थे खुशी लेना याँ बट मेरे अंदरों दोख बाहर निकल रहे है सो इना सारी ज़्यादों दुखी होके वो अपने गुरु को जानता है तो गुरु नो किन दा कि देख मैं meditation इथे शांती लेन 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 ले आया सी meditation केमप दे बेचे शांती थे खुशी लेन ले आया सी बट मेरे को ज़्यादों मैं अखा बांद कर दा meditation शुरू कर दा मेरे को ज़्यादों सारे दोखी दोख बाहर हों दे तो इदा को मैं नो solution दास सो धी गुरु ने पूछया जे को एण गुक्षिं दय तो लेना चाहेँगा उन्हे के हाँ वाइग नो मतलब मैं धुशी लेना चाहांगा ते उन्हे उनन क्या भी जे एटनों को दोख देना चाहे तो दोख लेना चाहेंगा तो गुरू के इन्दा भी उस मंतर दी एक की शर्ते कि जय उ मंतर तो जपेंगा तेरे दोख सारी खतम हो जानगी बट ओ शर्ते दे कोडिंग तेन् figuring कोई खुशी भी नहीं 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 चाहिएगा उदे गुरु ने किया कि ए हे एक package है एक buy one get one free दा offer है कि जे तेरे कोड़ सोख होणगे एदा मतलब दोखवी होणगे जे तेरे कोड़ दोख होणगे एदा मतलब तेरे कोड़ सोखवी होणगे बट जे तेरे कोड़ सोख होणगे एदा मतलब दोखवी होणगे एक चीज दूसरी चीज नो लेकी आएगी हमेशा हास दे रहोगे ताड़े में चारे दे स्माइल रहेगी या कोश ते दा मतलब वे भी नहीं हैगा कि तुसी हमेशा दुखी रहोगे या कोश इद गुरू दा कहना है मेडिटेशन दा परपस है कि चाहे किन्ना भी माड़ा समय तुसी इस माड़े समय दे वेच अपने एमोशन से अपनी फिलिंग्स से अपने आलेद वाले कंट्रोल कर सकोगे कि तानू उस जड़े पारी दोखदा कोई ज़्यादा असर नहीं होना सिमिलरली जब पहुत ज़्यादा को खुशी अड़ा मुख है तो तुसी ओद ज़्यादा खुशी पागल नहीं हो जाओगे मेडिटेशन दा परपस है कि तुना एमोशन आनू सोख दे दोख दू बैलेंस करना तुसी सोख भी अधना नॉर्मल रियक्ट करोगे तुसी खोशो होगे बट एन की तुसी ओवर एक्साइटड हो जोगे जे तुसी दुखी हो या कोई हो और मेजर ट्रोमा आ गया ताड़ी जिन्दगी दे वेच सोख दूख दे वेच भी तुसी नॉर्मल ही रियक्ट करोगे तुसी दूखा असेट करोगे सोब मेलेटेसां दापरपज यही है कि लाइफ नू अपने इमोशन नू बैलांस करना सोख दे दूख दे वेच पर मातमा दा शुकर करना सेप्ट करोगे सो मेडिटेशन दा परपज यह है कि लाइफ नू अपने एमोशिंज नू बैलंस करना सोख ते दोख देवेच परमात्मा दा शुकर करना सोख ते दोख नू परमात्मा दी रजा मननना ते चोवी कंटे अपने मलवज़त्या आने ओहो परमात्मा दे प्रती स मरपत करते ना प्रेजंट चे रहना ना पास्ट चे रहना ना फ्यूचर चे रहना सो मेडिटेशन दा यह परपस है फिर ओदे गुरू ने नू पुछया कि जे तेनू बहुत एक्साइटमेंट वाली खुशी चाहिए दिये फिर तेरली मेडिटेशन मलव केंप या खुश दना को मरें पिर ओदा गुरू युज प्रूख दना कर रहा है कि जोघुक्ते दोख दे वेच बिलक कुल बरापर इक सुमुंदर दी तरह कि शमुंदर देवेच Olivia पाणि जिन्नामरजी पाणि पावी दो झाह सुमुंदर जो पानि कट भी लहुट मुंदर नों को मंदर बना दें दिये सो मेडिटेशन करना बहुत ही चंगी च्जीज है साइटिस्टान ने वड़ी वड़ीया रिसरचन किति आ ने बहुत ज़्यदा किति आथलीटस नुड नो मेडिटेशन कराई म्रीन जड़े ने आर्मी जड़े काम करते है डिफेंस परसनल ने, नेवी ए, एरफोर्स ए, सारे meditation नो अपने काम अदा एक पार्ट ला के आ रहे ने एक बहुत ही चंगी चीज है, तुझी ही meditation कर रहा करो Thank you so much, God bless you